हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग क्रिएट करेंगे ये बहुत ही realistic looking metallic effect Photoshop use करके। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है और सबसे बेस्ट चीज़ ये है कि आपने इस इफेक्ट को एक बार किसी शेप या लोगो पर बना लिया और मान लीजिए बनाने के बाद आप उस लोगो या शेप को चेंज करना चाहो तो वो भी आप बहुत ही ईजीली कर पाओगे। आपको पूरा इफेक्ट ज़ीरो से बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑलराइट, सो यहाँ पर है हम लोग Photoshop के अंदर। स्टार्ट करते हैं क्रिएट करके एक न्यू डॉक्यूमेंट। जो डॉक्यूमेंट साइज मैं लूँगा वो होगी 2000 बाय 2000। आप कोई भी साइज़ ले सकते हो, जो भी साइज़ का आपको ये डिज़ाइन बनाना है। रिजोल्यूशन 300 पे रखूँगा और जो कलर मोड है वो सेट है आरजीबी पर, 16 बिट्स पर, एंड क्लिक करेंगे क्रिएट पर। सो ये है हमारा न्यू डॉक्यूमेंट या न्यू आर्ट बोर्ड, जो भी आप कहना चाहो। स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो एक सॉलिड कलर का बैकग्राउंड ऐड करके, तो यहाँ पर मैं इसे काइंड ऑफ डार्क, मतलब ब्लैक ही रखूँगा। डार्क ब्लैक क्या होता है? सो, यहाँ पर मैं यूजुअली कलर्स को एकदम पिच ब्लैक नहीं रखता, थोड़ा सा पता नहीं इसे क्या बोलते हैं, मैं भूल गया ये टर्म को, desaturated black, not sure if it's something like that. Anyways you get the point. और इसे मैं डिलीट कर दूंगा, इसे नाम दे देंगे बीजी फॉर बैकग्राउंड, और चाहूँ तो इसे लॉक कर देंगे। अब सबसे पहले तो मैं एक नया लेयर क्रिएट करूंगा और राइट क्लिक करके इसे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट करूंगा। अब इससे क्या होगा कि जब हम किसी भी लोगो पर वो इफेक्ट ऐड करेंगे तो वो लोगो हम लोग इस स्मार्ट ऑब्जेक्ट के अंदर प्लेस करेंगे। इससे ये बेनिफिट होगा कि हमें बार-बार इस इफेक्ट को ज़ीरो से क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हमें बस लोगो स्वैप करना है, कंट्रोल एस प्रेस करके सेव करना है और वो सारे इफेक्ट्स उस लोगो पे ऐड हो जाएंगे। सो इससे हमारा काफ़ी टाइम बच जाएगा। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो यार वीडियो को लाइक कर देना। काफ़ी एफर्ट लगता है ऐसे टाइप के वीडियोस बनाने में, रिसर्च करने में, एडिट करने में, स्क्रिप्टिंग करने में। हालांकि स्क्रिप्टिंग अभी मेरे लिए काफ़ी आसान हो गया है thanks to Wordtune, जो कि हमारे इस वीडियो के स्पॉन्सर भी है। बेसिकली Wordtune यूज़ करके ना सिर्फ मैं अपने स्क्रिप्ट को और बेटर वे में लिख पाता हूँ, बल्कि अगर मैं कहीं अटक जाऊँ, मतलब कि मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मैं अपने वीडियो की स्क्रिप्ट को आगे कैसे लेके जाऊँ, तो ये मुझे हेल्प करता है उस क्रिएटिव ब्लॉक से निकलने में by writing the script for me. और यही नहीं, अगर मैंने स्क्रिप्ट लिख ली है तो उसका जो टोन है उसे मैं कैजुअल बना सकता हूँ, प्रोफेशनल बना सकता हूँ। और Wordtune का जो स्पाइसेस वाला फीचर है वो तो सबसे बेस्ट है। अगर मुझे किसी पर्टिकुलर टॉपिक को और बेटर वे में एक्सप्लेन करना होगा तो वो भी मैं काफ़ी इजीली कर सकता हूँ। मैं एक ही सेंटेंस से different types of sentences generate कर सकता हूँ। इनफैक्ट अगर मुझे किसी टॉपिक से रिलेटेड कोई जोक ऐड करना है तो वो भी मैं कर सकता हूँ। So I think Wordtune is a perfect writing assistant and the best part is that it is completely free. Link मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो ज़रूर इसे चेकआउट करें। तो अब कंटिन्यू करते हैं हमारा ट्यूटोरियल।
ठीक है, तो मैं इसे नाम दे दूंगा लोगो। आप लोगो या कोई भी टेक्स्ट भी यूज़ कर सकते हो। एंड फिर इस पर डबल क्लिक करके ओपन करेंगे और या इसमें हम जो भी लोगो ऐड करना चाहे वो ऐड कर सकते हैं। अभी के लिए मैं यही जो इंस्टाग्राम का लोगो है मेरे पास उसे ले लूँगा। इसे मैं क्लियर स्टाइल कर लेता हूँ सबसे पहले तो, एंड फिर कंट्रोल सी कंट्रोल वी। तो ये है हमारा इंस्टाग्राम का लोगो। अगेन आप कोई भी लोगो ले सकते हो। कंट्रोल एस प्रेस करूंगा सेव करने के लिए और हम फिर से जाएंगे हमारे डॉक्यूमेंट में। ये आ गया हमारा लोगो। अब मैं इस लोगो को सिलेक्ट करूंगा, जाऊंगा एफएक्स में और ऐड करूंगा बेवल एंड एम्बॉस। इसे मैं रीसेट कर देता हूँ टू डिफ़ॉल्ट सेटिंग ताकि आप देख सकें कि हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं। अब सबसे पहले जो स्टाइल है उसे हम सेट कर देंगे एम्बॉस पर। टेक्निक हम लोग स्मूथ ही रखेंगे। जो डेप्थ है उसे मैं बढ़ा दूंगा पूरी तरीके से 1000% पर। अब मैं ओके प्रेस करूंगा और जो फिल है इस लेयर की उसे मैं सेट कर दूंगा ज़ीरो पर ताकि आप देख सको कि हम लोग क्या कर रहे हैं एग्जैक्टली यहाँ पर। इसे डबल क्लिक करके ओपन करेंगे, ठीक है, ऑल राइट। तो देख रहे हो कि किस तरीके से हमने एक हल्का सा एम्बॉस इफेक्ट ऐड करके एक अच्छी सी हाईलाइट बना दी है हमारे लोगों पर। अब ये जो डेप्थ है ओके 1000 पे सेट है, सही है। साइज़ हम लोग बढ़ाएंगे धीरे धीरे, देख सकते हैं कि कितना सही लग रहा है। आप इस वैल्यूज़ को बढ़ाने के लिए कंट्रोल होल्ड करोगे तो देख सकते हो हमारा आइकन जो है या कर्सर जो है सॉरी वो चेंज हो जाता है। तो आप डायरेक्टली कंट्रोल होल्ड करके इसे स्लाइड कर सकते हो इस तरीके से, है कि नहीं। तो आपको अलग अलग वैल्यूज़ डालने की वैसे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो थोड़ा सा बढ़ा देते हैं कुछ ऐसे, तो ये काफ़ी सही लग रहा है। और सॉफ्टन इसे मैं सेट कर दूंगा टू पर। अगर मैं इसे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कर दूँ तो ये ब्लर हो जाएगा, अगर ज़ीरो पे रखूँगा तो बहुत शार्प दिखेगा, तो इसे मैं टू पे रखूँगा। अब मेन बात आती है शेडिंग की, तो मैं सबसे पहले तो यूज़ ग्लोबल लाइट जो है इसे मैं टर्न ऑफ कर दूंगा और फिर हम एंगल को चेंज कर सकते हैं, देख सकते हैं कि कौन सा एंगल हमारे लिए सही रहेगा। तो मैं इसे काफ़ी कम रखूँगा, आई थिंक अराउंड फाइव या सिक्स के बीच में, कुछ बीच में क्या आता है, फाइव एंड सिक्स ही आता है ना। एनीवेज, तो इससे मैं let's set this to six, okay. और जो एल्टीट्यूड है इससे हम बढ़ाएंगे हल्का सा। अगर मैं इसे बहुत ज़्यादा बढ़ा दूँ तो ये गायब भी हो जाता है, तो हमें इतना ज़्यादा पतला नहीं चाहिए, थोड़ा सा अराउंड ट्वेंटी सिक्स, तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब जो हाईलाइट मोड है इसे मैं सेट कर दूंगा लीनियर डॉज ऐड पर और इसे हम बढ़ा देंगे सेवेंटी परसेंट पर। एंड जो शेडो मोड है इसे मैं सेट कर दूंगा लाइटन पर और ओपेसिटी ज़ीरो कर दूंगा। तो हमें काफ़ी इंटेंस यहाँ पर लाइटिंग मिल रही है हमारे लोगों के ऊपर। और जैसा कि आप देख रहे हो कि लाइट जो है वो राइट साइड से आ रही है हमारे लोगों पर, and that is exactly the look I want. But to even make it better what I am gonna do is ये जो ग्लॉस कॉन्टूर आपको दिख रहा है ना, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये एक कर्व एडिटर हमें मिल जाता है और इसे यूज़ करके हमारा जो मेन बेस इफेक्ट है मेटल का, ग्लॉसीनेस जो रहती है मेटल की, वो हम लोग क्रिएट करेंगे। तो मैं सिंपली इस तरीके से क्लिक करके पॉइंट्स क्रिएट कर सकता हूँ और यहाँ पर इसे रखूँगा और एक पॉइंट यहाँ पर क्रिएट करूँगा और यहाँ पर एक। अब ये मैंने काफ़ी ज़्यादा प्ले अराउंड करने के बाद फिगर आउट किया कि ये इस टाइप का जो ग्राफ है ये इस पर्टिकुलर मेटल लुक के लिए काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आप चाहो तो इसके साथ मतलब खेल सकते हो एंड देख सकते हो कि कैसा रिजल्ट आपको मिलता है। तो यूजुअली अगर मैं इसे काफ़ी नीचे कर दूँ तो ये बहुत ज़्यादा इंटेंस हो जाएगा, मुझे इतना इंटेंस नहीं चाहिए। तो देख रहे हो यहाँ पर देखना ये एरिया में किस तरीके से जो इंटेंसिटी है ग्लॉसीनेस की वो कम ज़्यादा हो रही है। अगर मुझे एक ब्रश्ड स्मूथ मेटल लुक चाहिए तो मैं इसे कम रख सकता हूँ, अगर मुझे एकदम ग्लॉसीनेस चाहिए मेटल में तो इसे एकदम नीचे लेके जा सकता हूँ। बट मुझे एक एवरेज बीच का लुक चाहिए तो यहाँ पर हम मैं इसे सेट कर दूँगा। ओके, प्रेस करेंगे ओके पर, तो ये ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा मेटालिक लुक हमें दे रहा है। बट हमें इसे एकदम रियलिस्टिक जितना हो सके उतना रियलिस्टिक बनाना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कुछ कॉपीज़ बनाएंगे इसकी। तो प्रेस करूँगा ओके, फिर मैं प्रेस करूँगा कंट्रोल जे डुप्लीकेट बनाने के लिए, और फिर हम जाएंगे इसके बेवल एंड एम्बॉस में। इसका जो साइज़ है वो मैं थोड़ा सा बढ़ा दूंगा, let's set this to around let's go thirty five और समथिंग। ओके, तो साइज़ हमने थोड़ी बढ़ा दी। अब जो एंगल है इसका वो हम थोड़ा चेंज करेंगे, इसे थोड़ा सा बढ़ाऊंगा, देखते हैं। ओके, तो ये थोड़ा बेटर लग रहा था। एंड जो एल्टीट्यूड है इसे भी हम बढ़ाएंगे सेवेंटी सेवेंटी फाइव के आसपास, ये सही लग रहा है। ओके, एंड जो ओपेसिटी है लीनियर डॉज की उसे मैं कम कर दूंगा अराउंड फिफ्टी के आसपास। अब अगर इसे मैं बंद चालू करूँ तो आपको दिखेगा कि इस कॉपी से हमने क्या किया, यहाँ की जो इंटेंसिटी है टॉप एरियाज़ की वो हमने बढ़ा दी, तो इससे काफ़ी ज़्यादा और रिफ्लेक्शंस यहाँ पर बन रहे हैं, जिससे वो और ज़्यादा रियलिस्टिक लग रहा है। और फाइनली और एक बार मैं इसका एक डुप्लीकेट बनाऊंगा कंट्रोल जे प्रेस करके, फिर अगेन हम जाएंगे बेवल एंड एम्बॉस में। इस बार जो साइज़ है उससे मैं ट्वेंटी के आसपास सेट कर देता हूँ और जो ओपेसिटी है वो मैं सेट कर दूंगा फोर्टी के आसपास। अब मेन जो एंगल और एल्टीट्यूड है उसके साथ हम लोग थोड़ा सा प्ले अराउंड करेंगे। तो सबसे पहले तो एल्टीट्यूड इस बार मैं ज़ीरो पे रख दूंगा और एंगल को थोड़ा मैं चेंज करूंगा, क्योंकि अभी ना इस एरिया में आप देख रहे हो ये काफ़ी ज़्यादा फ्लैट है, मतलब शेडोज़ आ रहे हैं, कुछ भी यहाँ पर हमारा सब्जेक्ट जो है वो हाईलाइट नहीं हो रहा है, मतलब हमारा लोगो। तो उस एरिया में मुझे थोड़े से हाईलाइट्स चाहिए, कुछ ऐसे। ओके, तो ये काफ़ी सही लग रहा है। ऑल राइट, तो देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर यहाँ पर भी एक अच्छी डेप्थ आ गई है and it's looking very very nice. All right, so जैसा कि आप देख रहे हो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो जैसे कि हमने इसे बिल्ड किया पहले तो हमने बस ये जो है एक मेटल का बेस लेयर बनाया, फिर उसमें और थोड़े से रिफ्लेक्शन, हार्ड रिफ्लेक्शन ऐड किए जो इंटेंस है, एंड फिर जो शेडो एरियाज थी उसे भी हमने भर दिया। तो इस तरीके से ये काफ़ी अच्छा एक मेटालिक लुक हमें मिल जाता है। बट अभी ये यहाँ पर फिनिश नहीं होता, इसे थोड़ा सा और रियलिस्टिक बनाने के लिए ये जो ग्रंज टेक्सचर है मेरे पास ये मैं इसके ऊपर ऐड करूँगा। तो कंट्रोल सी और कंट्रोल वी कॉपी पेस्ट करने के लिए, और यहाँ पर इसका जो ब्लेंड मोड है वो मैंने सेट कर दिया था ओवरले पर विद द फिल सेट टू फोर्टी परसेंट। अगर मैं इसे हंड्रेड पे रखूँ तो ये बहुत ज़्यादा ग्रंजी हो जाएगा, बट जैसा भी आपको चाहिए, अगर आपको इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई चाहिए तो फिल को हंड्रेड पे रखो, या तो धीरे धीरे से कम करके देख सकते हो कि सटलनेस पर कैसा लग रहा है। तो फोर्टी थर्टी फाइव एक स्वीट स्पॉट है, काफ़ी अच्छा लगेगा। अब इसकी सबसे बेस्ट चीज़ क्या है पता है, ये जो हमारा बेस लेयर है इसे जाके मैं कलर भी कर सकता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पर जाऊँ और मैं जाऊँ कलर ओवरले में, तो यहाँ पर जाकर हम कुछ कलर्स वगैरह भी यहाँ पर इस तरीके से ऐड कर सकते हैं। तो अगर आपको अलग-अलग कलर्स ऐड करने हैं तो आप इस तरीके से उसमें वो भी कर सकते हैं, बट मैं प्रेफर करता हूँ नॉर्मल ग्रे पे रखना, जिससे वो मेटालिक फील ज़्यादा आती है। अब सबसे बेस्ट चीज़, हमें अगर इस लोगो को चेंज करना है, किसी और टेक्स्ट या लोगो को यूज़ करना है, तो मैं इसे ज़ीरो से क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं। मैं सिंपली इस लोगो के स्मार्ट ऑब्जेक्ट पर डबल क्लिक करूंगा, यहाँ पर जाएंगे और फिर मैं चाहूँ तो कोई भी लोगो यूज़ कर सकता हूँ, या अगर मुझे कोई टेक्स्ट यूज़ करना है तो मैं ये एस टाइप कर देता हूँ और यहाँ पर इसे ऐड कर देता हूँ। इसे हाइड करके कंट्रोल एस प्रेस करूँगा और यहाँ पर ये हाईलाइट हो जाएगा। हाईलाइट यहाँ पर ये बेसिकली अपडेट हो जाएगा। एंड देख रहे हो कि कितना ज़्यादा रियलिस्टिक दिख रहा है, कितना ज़्यादा डिटेल है हर एक चीज़ में। और हमने जो टेक्सचर ऐड किया है उससे वो और भी ज़्यादा एनहांस हो गया है। और इस टेक्सचर का एक्चुअली मैं एक डुप्लीकेट ले सकता हूँ, कंट्रोल जे प्रेस करके यहाँ पर बैकग्राउंड में रखेंगे, इसे हम सेट कर देंगे नॉर्मल पर, और इसका जो फिल है उसे मैं धीरे धीरे कम कर दूंगा कुछ ऐसे, तो बैकग्राउंड में भी एक हल्का फुल्का सा टेक्सचर आ जाएगा जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे लगता है। And boom, there we have our metallic effect. So that is a wrap guys. I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो यार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हो Dope Motions और Nikhil Pawar पे। सारे लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.